Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं लेकर आई हूँ एक candle wax रीडिंग फ्रेंड्स, और इस रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या है और आपके लिए डिवाइन गाइडेंस क्या है, आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या है और आपके लिए गॉड की गाइडेंस, डिवाइन की क्या गाइडेंस है। चेक करेंगे हम यहाँ पर और उनकी एनर्जी भी चेक करेंगे, अभी वो क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं आपके लिए। और फ्रेंड्स ये एक generalreading है तो हो सकता है कि कुछ बातें कुछ व्यूअर्स के साथ रेजोनेट ना करें। एक स्मॉल सी रीडिंग बनाई है मैंने, क्विक रीडिंग है ये। तो देखते हैं कि आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन और डिवाइन गाइडेंस आप लोगों के लिए क्या है इस रिलेशनशिप को लेकर। फ्रेंड्स आपके पर्सन का जो नेक्स्ट एक्शन होने वाला है वो है एक सॉलिड कमिटमेंट। आपके पर्सन आपको कमिटमेंट देने के बारे में सोच रहे हैं और ये काफ़ी वक्त से सोच रहे हैं। हो सकता है कि आपने इनसे अभी मूव ऑन कर लिया है, आपने इनसे ब्रेकअप कर लिया है, या अगर हमारे कुछ व्यूअर्स जो कांटेक्ट में हैं लेकिन आप लोगों की बहुत कम बातचीत होती है तो उनके लिए ये मैसेज है कि आपके पर्सन आपके मूव ऑन करने से परेशान हैं, आपके उनकी लाइफ से बाहर निकल जाने के डर की वजह से वो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपसे प्रॉमिस करना चाहते हैं कि वो इन फ्यूचर आपके साथ ही अपने जीवन को गुजारेंगे, आपके साथ ही वो सात फेरे लेंगे। और ये रीडिंग generalreading है फ्रेंड्स, ओपन माइंड होकर रीडिंग को देखिएगा, personal Reading नहीं है तो प्लीज़ आप लोग अगर कुछ ऐसा लग रहा है आपको कि रीडिंग आपके लिए नहीं है या आपके अकॉर्डिंग मैच नहीं कर रही है तो इसको आप स्किप कर सकते हैं। और अगर आपसे मैच कर रही है, रेजोनेट कर रही है तो वेल डन, बहुत अच्छी बात है। और आप लोग मेल फीमेल जो भी हैं सभी का welcome है, सभी लोग देख सकते हैं इस रीडिंग को। आपके पर्सन नहीं चाहते हैं कि आप उनकी लाइफ से मूव ऑन करो, आपके पर्सन नहीं चाहते हैं कि आप उनको छोड़ कर जाओ। वो काफ़ी ऑब्सेस्ड एनर्जी में हैं इस टाइम, आपको लेकर काफ़ी परेशान हैं, काफ़ी दुखी हैं। वो एक ऐसी तलवार पर खड़े हुए हैं इस वक्त की जिस पे उनको बड़ा कष्ट है, बड़ा पेन है। एक तरफ उनकी फैमिली वाले हैं जो ये नहीं चाहते हैं कि आप दोनों विवाह बंधन में बंधो, एक तरफ आपके पर्सन हैं, उनको लगता है कि आपके बिना जीना मुश्किल है।
तो उनकी जो करंट एनर्जी है अभी वो ये है कि वो काफ़ी ऑब्सेस्ड हैं आपको लेकर। हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं, हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा जासूसी कर रहे हों कि मतलब आपको स्पाई कर रहे हों, देख रहे हों यहाँ वहाँ से कि आपकी लाइफ में कोई पर्सन तो नहीं आ गया है। उनको ये लगता है कि बहुत टाइम हो गया है, बहुत ज़्यादा वक्त ले लिया है उन्होंने, और इस डर की वजह से हो सकता है कि वो आपको खो दें, ऐसा वो अभी फील कर रहे हैं, ऐसा वो अभी महसूस कर रहे हैं। तो वो नेक्स्ट एक्शन यही लेने वाले हैं कि वो आपको कोई सॉलिड कमिटमेंट दे सकते हैं, कोई बड़ा बिग प्रॉमिस कर सकते हैं, कोई बड़ी गिफ्ट दे सकते हैं, कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको दे सकते हैं जिसमें आप खुद भी चकित रह जाओगी कि मैंने ये सोचा ही नहीं कि है, मैंने ये सोचा ही नहीं था इस पर्सन से। और आपके लिए जो डिवाइन गाइडेंस है वो ये है फ्रेंड्स कि आपको अपने रिलेशनशिप पे वर्क करना है और उससे ज़्यादा वर्क आपको अपने आप पर करना है। अगर आप ट्रस्ट इशू, अगर आपके अंदर ट्रस्ट इश्यूज़ हैं अपने पर्सन को लेकर, अपने आप को लेकर, या अगर आप सेल्फ डाउट में रहती हो कि पता नहीं ये पर्सन मुझे धोखा देकर चला गया है, ये मुझसे फ़ायदा उठाकर चला गया है, तो आपको उसमें नहीं रहना है, क्योंकि you are a complete personality, you are complete divine blessing. तो आपको अपने बारे में ऐसा नहीं सोचना है, पॉजिटिव बने रहिए, अपने आप को सेल्फ सबोटाज मत करिएगा। ये डिवाइन की गाइडेंस है आपके लिए। आपके पर्सन आपको बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत याद कर रहे हैं दिल से। वो चाहते हैं कि किसी तरीके से आपसे बात हो जाए, लेकिन पहल आप कर लो। तो फ्रेंड्स, ये थी रीडिंग। आई होप कि रीडिंग आपसे रेजोनेट की हो, आपको पसंद आई हो, आपने एंजॉय किया हो रीडिंग को। अगर रीडिंग आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो please like, share, subscribe my channel. अब हम यहाँ कुछ चैनल मैसेजेस निकाल लेते हैं आपके पर्सन की ओर से, देखते हैं कि वो आपको क्या चैनल मैसेज देना चाहते हैं, वो आपको क्या बोलना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं। Thank you, thank you God, thank you angels, thank you so much universe. Please guide करें हमारे व्यूअर्स के पर्सन उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं, प्लीज़ बताएँ।
सबसे पहला मैसेज है उनकी ओर से, एक मुलाकात हो, तू मेरे साथ हो, जीने की वजह तुम बनो तुम बनो। I feel your hand on my shoulder. देखिए वो आपके हाथ को अपने कंधों पर फील करते हैं, कह रहे हैं आपसे। You know whatever I want and whatever I need. तो कह रहे हैं आपसे कि आपको पता है कि वो क्या चाहते हैं और क्या उनकी ज़रूरत है। आप उनकी चाहत हो, आप उनकी ज़रूरत हो, आपको ही चाहते हैं, आपको ही सराहते हैं, ऐसा वो कह रहे हैं या कह रही हैं। फीमेल भी हो सकती हैं ये। I let go of the worries, आपसे कह रहे हैं कि वो अपनी सभी चिंताओं को let go कर रहे हैं और डिवाइन को सरेंडर कर रहे हैं। I replay our conversation in my head all the time. तो आप दोनों की जो भी बातें होती हैं व्हाट्सएप पे, कॉल पे, वो बार-बार रिपीट करते हैं, बार-बार अपने माइंड में उसको समझते हैं, रिप्ले करते रहते हैं बार-बार आपकी सभी बातों को। मैं तेरे प्यार में पागल ऐसे घूमता हूँ, तो सॉन्ग है ये, मैं तेरे प्यार में पागल ऐसे घूमता हूँ, ज़रूर देखिएगा। ये बड़ा सा मैसेज लग रहा है, क्या है भाई इसमें, इंटरेस्टिंग सा मैसेज है बहुत। वाह, वक्त का इंतज़ार कीजिए, मुलाकात हमसे ही होगी। तो आपसे कह रहे हैं कि वक्त की देरी है, मुलाकात हमसे ही होगी फिर से। तुम गलतफहमी का शिकार हो, आपसे कह रही हैं या कह रहे हैं आपके partner. We will together again, आपकी पार्टनर आपसे बोल रही हैं कि आप दोनों फिर से एक साथ होंगे और बहुत जल्द होंगे। मुझसे दूर कभी मत जाना। आपकी पार्टनर या आपके मेल पार्टनर आपसे कह रहे हैं कि मुझसे दूर कभी मत जाना। I promise that my love for you will stay like forever. आपसे कह रहे हैं कि मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मेरा प्यार तुम्हारे लिए हमेशा ऐसा ही रहेगा, जैसा अभी है ऐसा ही आगे रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये है रीडिंग। आई होप कि रीडिंग आपसे रेजोनेट की हो, आपको पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो please like, share, subscribe my channel. Thank you so much for watching.